स्लाम अलेकुम दोस्तों दोस्तों आज मैं आया हूँ यहां पर यह रिजॉर्ट से यहां पर बना हुआ और आगे जो है तो कश्टियां खड़ी हुई है जो लोग समंदर में घूमने जाते हैं यह आप देख सकते हैं मेरे बेक साइड पर कश्टिया नजर आ रही है अप लोगों को यहां चलते हैं कि कौन Konsin कश्टिया कड़ी है यह लोग जा रहे हैं फिर जहां को छेक लिए चलते हैं झाले ओचिना के लिए और चलते हैं तो तो आगे बड़ी कष्टिया भी नजर आ रही है वह भी खड़ी है मैं आप लोगों को चेक कराता हूँ यह देखें यह नहीं कष्टिया है सारी नहीं बोर्स खड़ी हुई है कि इनको रिपेर किया हुआ है कलर किया हुआ है वैसे चमकने वाली है सारी कष्टिया चमक रही है और इस तरफ भी कष्टिया खड़ी हुई है यह रिपेरिंग का काम हो रहा है इदर बनावर भी रहें कि यहां पर जो है तो फस्ट टाइम मैं आया हूं और पता नहीं कि कोई चीज मम्हुट Tो नहीं है को वीडियो श्यूंद बनाने केlichen今日 तो नहीं तो आगे चलते हैं और यह बेयल लगा मैं लेकिन यहां पर ऑनलाइन इंट्री होती है यहां पर घूमने के लिए समंदर बुकिंग करते हैं और उनकी परकिंग हैँ अब क्योंकर मैंने तो तो बोर्स की मुकी नहीं की हुई थी तो मैंने गाड़ी बाहर पारक की है तो लोग आ रहे थे उनके साथ में भी पीछे से निकल के आ गया मैं शायद रोकेंगे तो रोक जाएंगे क्योंकि यहां से मैं गुजर के जा रहा था तो मुझे काफी रश नज़र आया लोगों का ना बोर्स पर जाने के लिए बाहर से तो मैं भी फिर इदर आ गया यह देखें यह मैं तोड़ा जूम करता हूँ यह एक जीरो मीटर खड़ी है नहीं है और यह सारी बोर्स खड़ी हुए है यह आप चेक कर सकते हैं अब आगे का बनाने का ममनु है शायद बोर्ड भी लगे हुए काफी यह देख सकते हैं यह साइन बोर्ड भी लगे हुए वीडियो बनाने का ममनु है अधर तो तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारेश है कि मेरे चैनल का सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए ब्लस बेल आइकन का ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आप लोगों के जो कॉमेंट्स आते हैं तो हमें भी वसलाफसाही मिलती है वीडियो बनाने में और अच्छे-च यह है सामने से और एक जहाद भी जहाद फिलाइंग कर रहा है जा रहा है उड़के यह यह है यहां का समंदर जहां पर लोग जाते हैं घूमने के लिए समंदर के अंदर हाला के और तो लगा हुआ था ममनू का कि यह वीडियो अब नहीं बना सकते हैं लेकिन उसके पाउज हो तो मैं आप दोस्तों के लिए वीडियो बना रहा हूं यहां पर यह देखिए यहां पर आके बोट खड़ी होती है जैसे यह खड़ी हुई है तो फिर लोग यहां से भूनने के लिए जाते हैं यह एक बोट जो है अगर आप इसको बुक करेंगे तो 700 रियाल में है मैंने पता किया था बाहरे लड़के जो बात कर रहे थे तो उन्हेंने कहा था यहां पर अगर स्पेशल आप बोट बुक करेंगे तो आपको 700 रियाल में पड़ेगी अगर आप बड़ी कश्ति में कुछ ऐसी जगाएं होती है ना जहां पर थोड़ा सा वीडियो बनाने का प्रॉबलम होता है वहां पर प्रैशानी हो जाती है दुश्वारी हो जाती है लोग इतराज कर रहे होते हैं और इस नजर से देखते हैं कि बस यह लोग हमें चबा जाएंगे खा जाएंगे गुस् जो है तो अपने यूटरूबों को दूसरे मुलक के कंट्री के यूटरूबरों को बुलाते हैं कि आओ हमारे मद्द करें और यहां पर दिखाएं लोगों को क्या क्या चीज को पने से अची सीज़े जो लोग विज़िट करना चाहते हैं तो लोग दूसरे यूटर psychologyवाले यूटूबरों को काफियों को बुलाया हमने देखा है लेकिन यहां पर थोड़ा सा जो है इस चीज को गलत समझा जाता है हाला के वीडियो बनाते हैं सारे दिखाते हैं लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि वहां पर ममनू हो जाती हैं तो फिर अच्छा ही नहीं लगता इस तरह का जो वीडियो शीडियो बनाना लोग फिर अतराज करते हैं यह देख सकते हैं समंदर यह पूरा समंदर है और दूर तराज जो है तो बिल्डिंग है बन रही है आबादी भी हो रही है उस तरफ यह इस तरफ चारो तरफ आप देख सकते हैं तो यह मशीन भी कोई लखड़ी हो इन लोगों की यह है ओबर शुमाली इस एरिया का नाम है ओबर शुमाली दोस्तों ये ओबर शुमाली जद्दा का उबर शुमाली का एरिया है सामने बोर्स भी लगी हो यह खड़ी चला रहे हैं लोग यह देख सब्सक्राइब में रहा हवास है इस तरह जो है तो फैर भी बन रहे हैं यह पीछ पे जो है रात के टाइम यहाँ पेटने के लिए कोई बोफिय टाइप होगा सब्सक्राइब करते हैं और जिनके पास नहीं है वह जानी सकते हैं यह लोग आ रहे हैं जो गए थे घूमने के लिए यह बाई बेठा हुआ अपनी कष्टे में कोई आएगी बुकिंग तो यह फिर बुकिंग के साथ जाएंगे यह देखें यह सारे खुम करारा रहे हैं हाव आरियो वालक सलाम अलाह हम वाक सलाम हम दिल्लाह को इस यह तमाम जो है तो कुम फिर क्या आए हैं वापसी सलाम अलेकुम दोस्तों उमीद है सब किरस्ट होंगे सब ठीक होंगे आ दोस्तों मैं आज आया था यहां पर ओबर शुमाली यह बहर पर यह पीछे मेरे आप कष्टियां देख सक रहे हैं और यहां पर लोग जा रहे थे आज इनकी कोई यहां पर पाटी शाटे थी तो मैं मैं यहां छोड़ने आया था लोगों को और मुझे भी टाइम मिल गया था अंदर जाने का हाला के मेरे पास कोई टिकट नहीं था कोई इंट्री नहीं थी लेकिन जैसे ही लोग आ रहे थे तो में उनके साथ निकल के आ गया और वो लोग चले गए सामने एक बड़ी कश्ट के नाम से यह देख सकते हैं जद्दा टावर के नाम से क्योंकि सूरज भी इसी तरफ ग्रूब हो रहा है तो वीडियो भी सही नहीं आए कि सामने से रोशनी तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारेश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए प्लेस पेल आइकों ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मुस्तक्बिल में हमारा और आपका साथ जुड़ा रहे यह यहां पर बोट्स खड़ी हुई है सारी है कि यहां से लोग पुकिंग करके लेके जाते हैं इनको लोग पिकनिक पार्टी पर आते हैं ने पिकनिक घूमने पार्टी लगाते हैं तो पिकनिक के लिए इन लोगों को इनको बुकिंग करते हैं यहां पर जो भी लोग आते हैं और इस तरह कर जो है तो पिकनिक पर फिर लोगों को लेके घूमने जाते हैं समंदर में सारी नई पॉर्स हैं यह देखें न यह समंदर है ओबर शुमाली का कितनी अच्छी अच्छी बोट्स खड़ी हुई है यह खड़ी खड़ी भेल रही है पानी के लेह रहे हैं रीचे से छोलियों से कि यह को बड़े जो है तो गुबारे बांदे हों ताकि किसी को टच ना हो टच हो भी तो नुक्सान ना हो इस तरह का यह इन के जो है तो मोटर होती है फेन जो पीछे से इसको मशीन कहते हैं मकीना कहते हैं पंखे लगे हुए बहुत सारी बोर्स खड़ी हुई है काफी जो है तो लोग गए हुए आगे समंदर में खूम लेकर लिए निकले हुए हैं और काफी खड़े हुए इंतजार कर रहे हैं लोग खूम रहे हैं यह बोर्स मिलती है लोग भूमने जाते हैं तमाम देखने वाले दोस्तों से गोजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए पिलस बेल आइक उनको जबूर प्रेज कीजिए और इन्शाला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए याला आफिस अउन्ट झाला आफिस याला आफिस जाफिस याला याला कर वहा है झाल झाल यारीफ था बना बटक्तेस ऐसे थाउना लाईट सेङ्टेस से वे लुड़स देप मुड़ सेंगे कि बालो के वेदिए सेंगे जाते हैं झाल झाल